हलो फ्रेंज, आम गुर्जीत, वेलकम बैक ओन माय यूटूब चैनल बेदी लर्निंग अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो काइंडली प्रेस्टी बेल आइकन इससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि आप हमारे काम को एप्रिशेट कर रहे हो हमारा वर्टसेप ग्रूप, टेलिग्राम ग्रूप जुरूर जोइन कर लें जहां पर आपको कैनेडा के रिगार्डिंग लेटस अपडेट मिलती रहेगी आईए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैनेडा बायोमेट्री की बायोमेट्री के रिगार्डिंग बहुसे एप्लिकेंट हमें कोल करते हैं मेसेज करते हैं और पूछते हैं कि वर्क पर्मेट के बायोमेट्रिक, स्पाउस के बायोमेट्रिक कब लिये जाएंगे इवन इंटरनेशनल स्टुडन्ट को भी इसके रिगार्डिंग प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है जनी कि अभी बहुत से स्टुडन्स की फाइल्स भी जो पेंडिंग है जनी कि अभी तक उनके बायोमेट्रिक नहीं लिये गए जनी कि बायोमेट्रिक के रिगार्डिंग अभी तक उन्हें फाइनल कंफरमेशन नहीं प्रॉइड की गई Canada Immigration की ओर से जही update दी गई है कि अभी files backlog बहुत ज़्यादा है जिस कारण files processing में delay हो रहा है Canada में भी 21st January तक lockdown कर दिया गया है और साथ ही साथ Canada में Christmas की शुटियां भी चल रही है जिस कारण बहुत सा staff free है अभी limited staff है, limited staff के थूई काम किया जा रहा है backlog ज़्यादा होने के कारण file processing में delay हो रहा है जो staff available है भी ओनलाइन गर से काम कर रहा है जिस कारण file processing में delay हो रहा है मगर अभी Canada में COVID की वैकीन तियार की जा चुकी है जिससे patient का इलाज किया जा रहा है hopefully 21st January तक सब कुछ normal हो जाएगा और सभी category के biometric भी लिये जाएंगे जनी की work permit, spouse, student सभी के biometric लिये जाएंगे अभी इसके regarding कोई भी official update नहीं है कि कब से work permit, spouse, सभी category के biometric किस दिन से start किये जा रहे है जब भी इसके regarding कोई भी official update आएगी आपको सबसे पहले inform कर दिया जाएगा इलास्ट हमारे चैनल को subscribe जुरूर कर लें, bell icon भी प्रेस कर लें वीडियो को like, share जुरूर कर दें, इससे हमें motivation मिलता है कि आप हमारे काम को appreciate कर रहे हो इलास्ट थैंक्स पो वोचिंग बेदी लर्निंग मिलते है नेक्स वीडियो में